हलो एस्टुडेंट कैसे हो तुम लोग तुम लोग दखी रहे होगे विनायक सर आजकल बहुत मेहनत कर रहे हैं सॉलिड स्टेट का डेस सर एपिसोड डाल रहे हैं लेकिन क्या होता है जब आप कोई चैप्टर पढ़ रहे होते हैं तो कुछ ऐसे टॉपिक्स आते हैं कुछ ऐसे concept आते हैं जो concept topics से related नहीं होते हैं ऐसाले बविविदियो गल पाहते हैं ठीक वैसे ही आज एक नया वेडिव अप्लोड कर रहे हैं जिसमें हम लोग एक नई बात सीखेंगे जो किसी बुक में ने दिया है एक्चुली इस टॉपीक नाम है ट्रंकेटेट ओक्टाहेड्रन क्या बता है को सलिक लेते हैं तो को सल बता रहे थे को सलिक लिए यह देखो कहता है कि इंटीजाट है को सब्सक्राइब अब हमें यह समझना हुआ कि ट्रंकेटेट ओक्टाहेड्रन क्या होता है कि लिए रहे देखो अब पता चला हम डेंस्टी पढ़ा रहे हैं टाइप ऑफ यूनिट सेल पढ़ा रहे हैं बहुत कुछ पढ़ा है इंसे आरटी बहुत ज्यादा दिया हुआ है लेकिन इंसे इंसे सब्सक्राइब हो जही का कुछ सब्सक्राइब तो बोले ना कि NCRT इस बेसिक नीड़ ओफ कॉंपटेशन बट इस नॉट अफ आपको बहुत साही चीजिए अलग से पढ़नी पढ़ेंगे अब अगर आपको यह कुछ सब्सक्राइब करना है तो बीना ट्रंकेटेड किसी बुक में नहीं दिया है तुम देख लेना कोई भी बूक हो नहीं दिया है ठीक है लेकिन 2011 कोस्टन आने के बाद बहुत अच्छे बूक या फ्वारन रेटर के बूक में देखोगे तो यह टॉपिक दिया हुआ है इसमें जातों कितना फेस होते हैं 14 फेस होते हैं जब कि एक दो टी चार पांट छे ठीक है चेट सब्सक्राइब लिनियरली होते हैं ठीक अब यहां पर क्या होगा एक एक सब्सक्राइब यहां पर निंचे होता है ऐसे हैं आएशे और एक एक्सागन हो यहां पर उपन होता है एसे में एए ऐसी हैसागन होते हैं टूटल एक दो ठीक चार पांट छे साथ आथ कि लिए रोग गया आधे इसमें कुछ रेका इस्क्वार थे निगदे हैं एक स्क्वाइर दो स्क्वाइर फिर यहां पे तीन स्क्वाइर फिर यहां चार स्क्वाइर फिर यहां पांच स्क्वाइर फिर यहां छे स्क्वाइर यहीं टूटल स्क्वाइर कितने में छे और और हिक्सा गुनल कितने हुए फेस आठ आप कुस्टन इंटीर डाइब डारेक्ट लेकिन जब तक कि फिगर तुम को याद दी रहेगा यह कुस्ता नहीं बनेगा अब एक बाट रंकेटी डॉक्टाइडन आ गया इससे रिलेटेड कुस्टन पूछ सकता है कैसे कुस्टन पुछेगा कभी कुस्टन पुछेगा कि वट इस दा नंबर ओफ स्क्वाइड या कु पुछेगा कि वट इस दा फेस्ट विच प्रिजेट इंट्रंकेटी डॉक्टाइडन त्याद अच्छेगा तो यह बहुत इंपर्टेंट ट्रॉपिक था छूटा सा ट्रॉपिक था इसको मेरा वीडियो दिख लोगे तुमको याद आ जाएगा और यह फिगर याद के ले